हमारे घर में इस तरह है के बहुत सारे कपड़े बच जाते हैं अगर हम सिलाई करते हैं तब भी और नहीं करते हैं तो कपड़े जब पुराने हो जाते हैं तो वो कपड़े वेस्ट हो जाते हैं कई बार कपड़े नए के नए होते हैं थोड़ा सा फट जाने पर वो बेकार हो कपड़ा लिया है आप कोई भी रिजेक्टिट कपड़ा यूज कर सकते हैं तो इस तरीके से मैंने एक प्लेट ले ली है और इसमें मैं निशाल लगा लूँगी और डबल कपड़ा लिया है मैंने ये क्योंकि टू साइट्स चाहिए मुझे तो साइज आप देख सकते हैं तो इस तरीके से निशान लगा लिया चॉक से और कट कर लिया तो इस तरीके से देखिए एक मैं पिंक ले लूँगी और एक डाक ग्रीन है कलर इन दोनों को साथ में में रख लूँगी अब क्या करना है अब लेना है इंच टेप और इस तरीके से देखिए पहले इनको सेट कर लिया है और यहां पर मैंने डेर इंच का निशान लगाया है और डेर इंच में जितनी भी ये लाइन सीधी बन सकती है इस तरीके से मैं मिला दी है अब क्या करेंगे हम इस चीज को हम कट कर लेंगे जितना हमने निशान लगाया है ना इसको हम कट कर लेंगे इस तरीके से यहां पर एक कट बन गया है और यहां पर देखे मैंने यहां पर एक पट्टी ली है और दो पट्टी लेनी है यह और लैंथ है इसकी साथ और चौड़ाई है इसकी साड़े तीन तो इस तरीके से देखे मैंने ग्रीन कलर में ली है क्योंकि पर्स मुझे बनाना है में पिंक और एक pink तो एक green तो इस तरीके से देखिए मुझे जो बाहर वाला side चाहिए ना पर्स का pink चाहिए इसलिए मैंने ये green लिया है और इस पटी को मैंने side से fold कर लिया है और midpoint देखूंगी दोनों का midpoint पे निशान लगा कर इस तरीके से इसे seal देना है ये देखिए जो दोनों pink वाले part है ना उसमें इस तरीके से निशान लगा के दोनों पटीयों को हम seal देंगे और पटीया सीधी रखनी है हमें सीधी करके ही से seal ना है तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों पटीयों को इस तरीके से seal दिया है और दोनों ही ना पिंक में हैं, मतलब सेम कलर में ही हमें सिलनी है अब इस तरीके से देखिए दूसरा वाला जो पार्ट हमने अधर कलर का लिया है उसको रखेंगे और इनको भी आपस में सिल देंगे दोनों को ही, तो यह यहाँ पर सिल गया है अब एक के उपर एक रखें, इस तरीके से देखिए कपड़े को हम सिल लेंगे और जो यह पट्टी है ना इसका ध्यान रखेंगा कि दोनों पट्टी एकी साइड आनी चाहिए और उस साइड आनी चाहिए जो पर्स का कलर आपको चाहिए में तो मुझे पिंग चाहिए ना, तो मैंने पिंग की साइड उसे किया हुआ है तो इस तरीके से देखिए मैं पूरा सिल लूँगी और जहां मैंने कट का निशान लगाया है इतना हमें नहीं सिलना है तो सिलने के बाद जो हमने सिलाई का एरिया छोड़ा था ना वहां से इसको हम सीधा कर लेंगे इस तरीके से और जो ये खुलावा पार्ट है इसको भी हम ऐसे अंदर को मौड करना सिलाई लगा लेंगे तो ये पूरा बंद हो जाएगा अब जो ग्रीन वाला पार्ट है उसको हम अंदर कर देंगे सिलाई करने के बाद और ये देखिए कितना सुन्दर और कितना मजबूत यहाँ पर सुन्दर सा पाउच बनके तयार हो गया है और कलर देखिए दोनों डिफरेंट है न तो और प्यारे लग रहे हैं यहाँ पर मैंने इस तरीके से 10 या 12 इंच की मैंने डोरी बना ली है और एक को राइट साइड से इंसर्ट करेंगे दूसरी को लेफ्ट साइड से और इस तरीके से फिर आपस में उनको सिल देंगे दो को तो यहाँ पर देखिए यह तो सभी को आती है डोरिया बनानी इस तरीके से बहुत प्यारा ही पाउच बनके तयार हो गया है तो अपने जो भी है कॉस्मेटिक के सामान हम इसमें रख सकते हैं कभी ट्रैवल में जा रहे हूँ या वैसे भी आप अपने पर्स में इनको पर्स के अंदर रखेंगे तो ये अलग से ही रहेंगे और मिक्स बी नहीं होंगे बाके जीजों के साथ तो कैसा लगा ये पर्स बताएगा मुझे comment करके मुझे तो बहt प्यारा लगा है ये बहुत क्यूट सा और बहुत प्यारा पर्स बनके तयार हुआ है तो चलिए फिर ऐसे ही बचेवे कपड़े से दूसरा एक और बहुत प्यार सा वॉलेट बनाकर तयार करते हैं तो यहां पर मैंने 2 color के कपड़े लिए हैं और साथ में मैं इसी shape की ağटे की थेली काट लोगी अलग से नहीं लीआ है बस simply सा एक square मैंने यहां पर ले लिया है तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से तरीके से आठे की थेली मैंने कट कर दी है तो आप कितना ही बड़ा बना सकते हो जितना बड़ा आपको wallet बनाना हो तो यहाँ पर इस तरीके से जो side यहाँ पर मैंने नहीं सिली थी वो पकड़के मैंने इसको सीधा कर लिया है और यहाँ पर देखेंगे कि जितनी आटे की थेली आपको extra लग रहे है उसे cut कर लेंगे औ यहाँ पर बहुत प्यारा जो वाललत वो बनके तयार होगा और बहुत ही प्यारा डिजाइन होगा देखिएगा कैसे Lenya मैंने नहींसे बंद कर दिया है और इस तरह के से में फोल्ट करूंगी और यहाँ पर corner इस तरीके से मौड़ लोगी तो कोई नाप नहीं है अपने मन से इस तरीके से बस मौड़ ले और यहां पर ऐसे इतनी दूरी पर आधे-अधे इंज की दूरी पर एक सिलाई लगा ले इस तरीके से अब वापस इसको मैंने इस तरीके से फोल्ड किया है और जो यह फोल्ड वाला साइड है इसका corner लेके इस तरीके से स्ट्रेट लाइन चौक से निशान लगा कर अब मैं यहां पर सिलाई लगा लोगी दोनों साइडों में तो आप देख सकते हैं कि जो यह साइड में खुला वापार्ट है इसको मैं फोल्ड कर लो तो ऐसे ही प्यार साही डिजैन बनेगा आप चाहें तो और अच्छे कलर भी ले सकते हैं तो एक ऐसा भी कर सकते हैं जैसे कि एक फ्लार वाला ले लिया और एक प्लेन भी ले सकते हैं तो देखिए यह वालेट बनकर तयार हो गया है तो आप चाहें तो यहां पर अंदर इस कार्ड ये सब चीजे जो स्ट्रेट रहती है ना वो इसमें रख सकते हैं मोरने का कोई डर नहीं होगा और आप इसे फिर वालेट में या अपने जो बैग होता है ना उसमें रख सकते हैं तो बताएगा मुझे ये दोनों के दोनों पाउच या पर्स आपको कैसे लगे और नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक कियर